अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाएंगे Dry Chili Chicken, जिसको बनाना तो निहायत ही आसान है और टेस्ट इतना ज़बरदस्त है कि आपको लगेगा आप किसी रेस्टोरेंट में इसको खा रहे हैं। बहुत अच्छा बनता है और बहुत आसानी से बन जाता है। तो चलिए देख लेते हैं Dry Chili Chicken हम किस तरह से बनाएंगे।
सबसे पहले हम boneless chicken लेंगे। 500 ग्राम मैंने boneless chicken लिया हुआ है। मैं ब्रेस्ट के पीसेस यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो थाइस भी यूज़ कर सकते हैं। अब हमें इसको पतली और लंबे स्ट्रिप्स में काट लेना है। 2 इंच की लंबाई है इनकी और 1 इंच चौड़े हैं ये। चाकू को थोड़ा सा तिरछा करके हम काटेंगे, जिससे जो चिकन के पीसेस अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और जूसी रहते हैं। तो हल्का सा इस तरह से नाइफ़ को टिल्ट कीजिएगा और इस तरह से इसको तिरछा काटिएगा। और इस तरह से चिकन के सभी पीसेस को मैंने काट लिया है। अब हमें चिकन को मैरिनेट कर लेना है, तो इनको हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसमें नमक डालेंगे, तो आधा टीस्पून मैं इसमें नमक डाल रही हूँ। आधा टीस्पून डालेंगे काले मिर्चों का पाउडर और 1 टीस्पून डालेंगे इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट। साथ में जाएगी एक अंडे की सफ़ेदी, सिर्फ सफ़ेदी का इस्तेमाल करेंगे, जर्दी नहीं डालेंगे। तो जर्दी को आप ऑमलेट वगैरह में यूज़ कर लीजिएगा। साथ में 2 टेबल स्पून इसमें corn flour डालेंगे या फिर अरारोट डाल सकते हैं। और इन सभी Ingredients को अच्छी तरह से मिला देंगे और 10-15 मिनट के लिए इसको रेस्टिंग के लिए छोड़ देंगे। 10 से 15 मिनट के बाद हमें इसको फ्राई करना है। तो इनको फ्राई करने के लिए यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर हम तेल को गर्म कर लेंगे। जब तेल प्रॉपर मीडियम गर्म हो जाएगा तब हम इसमें एक एक करके चिकन के पीसेस ड्रॉप करेंगे और मीडियम फ्लेम पर बस हम इसको 4 से 5 मिनट के लिए फ्राई करेंगे, क्योंकि ये बहुत पतले से पीसेस हैं, बहुत चौड़े नहीं है। तो 4 से 5 मिनट में ये एकदम अच्छे से फ्राई हो जाएंगे और अच्छे से पक भी जाएंगे। तो मैंने इनको तकरीबन 4 से 5 मिनट फ्राई किया है मीडियम फ्लेम पर और हमारे चिकन के पीसेस पक भी चुके हैं और अच्छे से फ्राई भी हो गए हैं। तो बस अब हमें इनको निकाल लेना है। बहुत ज़्यादा इनको फ्राई नहीं करेंगे, ज़्यादा अगर पका लेते हैं तो फिर अंदर से जो चिकन है वो सूख सा जाता है। अब हम एक पैन में 2 टेबल स्पून तेल गरम कर लेंगे। तिल का तेल है तो आप उसी का इस्तेमाल कीजिएगा, वरना रिफाइंड तेल भी डाल सकते हैं। 1 टीस्पून बारीक कटा हुआ लहसुन डालेंगे, 4 से 5 हरी मिर्च डालेंगे और 2 इंच की अदरक को पतला और लंबा करके इसमें डालेंगे, पतला और लंबा काट कर। और 1 से 1.5 मिनट के लिए इसको हम फ्राई कर लेंगे। अब इसमें एक मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च को पतला और लंबा करके काट कर डालेंगे इस तरह से, और इसको भी 1 से 1.5 मिनट के लिए हाई फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर 1.5 से 2 मिनट के लिए मैंने शिमला मिर्च को भी फ्राई कर लिया है। अब हमें इसमें फ्राई किया हुआ चिकन शामिल कर देना है। अच्छी तरह से इसको भी मिला देना है, जिससे कि जितने भी हमने इसमें इंग्रेडिएंट ऐड किए हैं वो चिकन में अच्छी तरह से कोट हो जाएं। और अब हम डालेंगे इसके अंदर सिरका। 1 टीस्पून डालेंगे इसके अंदर सिरका या फिर नींबू का रस डाल सकते हैं आप। 1 टेबल स्पून Chili sauce डालेंगे, रेड या फिर ग्रीन जो भी आपके पास है वो डाल लें। 1 टीस्पून डार्क soy sauce डालेंगे और 2 टेबल स्पून डालेंगे इसमें tomato ketchup. One by four teaspoon मैंने इसमें नमक डाला है और वन बाई फोर टी स्पून काली मिर्च का पाउडर इसमें डालेंगे। इन सभी Ingredients को इसमें मिला देंगे। आप चाहें तो इसमें chicken Cube भी शामिल कर सकते हैं। आधी chicken Cube आप इसमें डाल लें, आधी से एक डाल सकते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। अच्छी तरह से इन सभी Ingredients को मिला देंगे अगर आपको ये थोड़ा सा ड्राई लग रहा है तो एक से दो टेबल स्पून आप इसमें पानी भी डाल सकते हैं। बहुत ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम Dry Chili Chicken बना रहे हैं। बस हाई फ्लेम पर इन सभी Ingredients को मैंने एक से डेढ़ मिनट के लिए फ्राई कर लिया है और हमारा बहुत ही ज़बरदस्त Dry Chili Chicken बनकर तैयार है। तो चलिए अब इसको हम सर्व कर लेते हैं। और बहुत ही ज़बरदस्त आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त हमारा chili chicken बना है। आप इसको फ्राइड राइस के साथ सर्व करिए। वेज फ्राइड राइस आप बना सकते हैं, Egg fried rice बना सकते हैं या फिर chicken fried rice. तीनों ही तरह के फ्राइड राइस की रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोडेड है, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो अपने पसंद के फ्राइड राइस आप इसके साथ बनाएं और इसको सर्व करें, सबको बहुत पसंद आएगा क्योंकि ये बहुत ही ज़बरदस्त बनकर तैयार होता है। तो इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझको बताइएगा अपने फीडबैक से जगह आपका Dry Chili Chicken कैसा बनकर तैयार हुआ। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।